केलम एपक्स 120 एमजी टेबलेट जो की बनाई जाती है केलम लबरोटी इस प्राविट लिमिटेट के दुवारा बनाई जाती है इसके अंदर फैक्सो फिडेडिन हाइड्रो क्लोराइड्स 120 एमजी रहता है और यह था 130 रुपिस का यह पूला स्ट्रिफ रहता है जो के ट्री के एडवाइस क्या रखने का है रोज में सुझा तो कैसे लेने का है और इसका सब्स्ट्रिट कुनकुन सा अवेलेबल है तो वो सब बाते इस वीडियो में मैं सेयर करूंगा ताकि आपको इसके बारे में संपूर्ण जानकारी मिल सके तो यह वीडियो केवल एंद केवल मे स्टूडें के एजुकेशन प्रपस के लिए तो कोई भी मेडिशन से कोई भी दवाई लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जुरूर ले तो वीडियो को हम स्टार्ट करते एक छोट असा इंट्रो के बात तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि केलम एपेक्स 120 एमजे टेबलेट जो कि केलम लबोरेटिस के दुआरा बनाई जाती है फेक्सो फिडेंडिन हाइड्रो क्लोरेटिस के अंदर 120 एमजे रहता है और 130 रुपे का यह दस गोली का पूरा इस्ट्रिप रहता है यह टेबलेट जो कि बहुत पॉपूलर टेबलेट है जो कि ट्रीटमेंट करती है सीजिंग का रनी नोज का एलर्जिक का और एलर्जिक कंडिक्शन का यह ट्रीटमेंट करता है और यह allergic जो कि रूमेटेटिक्स में भी योज की जाती है, इचिंग में, रनी नोज में और ब्लॉक कर देता है, नोज, इच्छी, रेड और बाटरी आइस में भी इसको योज के जाता है, अगर आप इसको ज़्यादा ले रहे हो, डॉक्टर की सलासे ने ले रहे हो, इसके करती है, तो इसके मेकनिसम की बात को, तो इसके अंदर जो ड़वाई डाली गई है, वो फेक्स ओ लेने हाइड्रोक्लॉड डाली गई है, जो की एक एक एंटी स्टामिन से है, जो की ब्लॉक कर देता है, सेतन केमिकल मेसेंजर को,illar इसस को, जिससे क्या होता है, वहाँ पूछ सकते हो चैनल पर और वडियो पर पहली बार आप विजिट कियो तुम्हारे चैनल को जुरू सस्क्राइब करें साथ में जो बेल आइकन है उसको दबाए ताकि जब भी मैं नेक्स वीडियो अप्लोड करूँ तो आप तक एक नोड़ी किसम पहुच जाए तो आ में ख्याल रखी